हेलो एवरीवन, आज है special part two fifth November 2021 के लिए मैं यहाँ बुशरा हाजिर हुई हूँ। आपका पार्ट टू रिमेनिंग था फोर्थ फिफ्थ नवंबर का, जो मैं स्पेशल की हूँ पार्ट वन जो मैंने किया है उसी का पार्ट टू है ये। और न्यू क्वेश्चंस मैंने आपके लिए लेटेस्ट यहाँ पे लाए हुए हैं। अब आप उनको सुनिए और अपने कंटेंट को बेहतरीन तरीके से प्रिपेयर कीजिए। सेशन को कंप्लीट सुना करें लास्ट तक बहुत ध्यान से, और साथ ही नए लोग सब्सक्राइब कर लें, जो वॉच कर लिया करें तो शेयर किया करें हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। ये मेरी समझ लीजिए कि एक स्टूडेंट्स की जो अपने ट्रेनर, अपने जो गुरु के प्रति जो एक मोहब्बत होती है वो होगी कि हाँ आप मेरी रेस्पेक्ट करते हैं और इस कंटेंट से आप सीख रहे हैं और दूसरों का भी भला सोचते हैं। तो ये तमाम बातें हैं। चलिए पहला क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में अभी संजय भट्टाचार्य को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? क्या कह रही हूँ मैं? हाल ही में अभी संजय भट्टाचार्य को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? तो संजय भट्टाचार्य, संजय भट्टाचार्य ये अभी एम्बेसडर बने हैं इंडिया के स्विट्जरलैंड में। कहाँ? स्विट्जरलैंड। और इसी में क्वेश्चन है पार्थ सतपर्थी, पार्थ सतपर्थी को अभी किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? तो इनको हंगरी में किया गया है। आपको याद होगा कल ही मैंने एम्बेसडर से तीन क्वेश्चन बताए थे। यूएई में इंडिया के एम्बेसडर बने थे फॉरेन एम्बेसडर सुजय सुधीर, और आपको बताया था कि दिनेश के पटनायक ये कहाँ पे बने थे भारत के राजदूत? स्पेन में। और आपको बताया था पवन कपूर ये कहाँ बने थे? ये रशिया के, रशिया में बने थे भारत के राजदूत। तो रशिया में इंडिया के एम्बेसडर पवन कपूर, स्पेन में दिनेश के पटनायक और यू ए U A E United Arab Emirates में सुजय सुधीर, ये इंडिया के एम्बेसडर कल बताए थे। आज एक और बता रही हूँ, पार्थ, पार्थ सतपर्थी, पार्थ सतपर्थी ये बने हैं हंगरी में इंडिया के फॉरेन एम्बेसडर, और स्विट्जरलैंड में बने हैं इंडिया के एम्बेसडर कौन बने हैं? संजय भट्टाचार्य। तो ये पांच एम्बेसडर्स के बारे में बता चुकी हूँ, क्वेश्चन आना लाजमी है, तो आप ये बात याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील कुम, सुशील चंद्रा ने, सुशील चंद्रा ने किस देश में अभी राष्ट्रपति चुनाव का नेतृत्व किया है? तो उज़्बेकिस्तान में। उज़्बेकिस्तान में तीन सदस्यों का एक पैनल था जिसका पूरा नेतृत्व किया है सुशील चंद्रा ने, और अभी फिर से वहाँ के प्रेसिडेंट बन गए हैं शवकत मिर्जियो, शवकत मिर्जियो बन गए हैं कहाँ के? उज़्बेकिस्तान के। बताया था आपको शबाकत, ये शफ़कत मिर्जियो कौन बने? प्रेसिडेंट बने हैं उज़्बेकिस्तान के। ताशकंद कैपिटल है, उज़्बेकिस्तान सोम करेंसी है। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। हाल ही में अभी किस राज्य सरकार ने प्रदर्शनकारियों के खिलाफ एक कानून लागू करने की घोषणा कर दी है? तो बहुत ध्यान से सुनिएगा। तो जो लोग विरोध प्रदर्शन करते हैं या फिर धरना प्रदर्शन करते हैं या फिर कोई रैली करते हैं, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, कोई रैली, धरना प्रदर्शन, विरोध प्रदर्शन, और अगर उसमें किसी भी तरह की कोई सरकारी क्षति होती है, यानी किसी भी गवर्नमेंट के किसी भी बिल्डिंग को या गवर्नमेंट की किसी भी चीज़ को जो पब्लिक के लिए है, गवर्नमेंट की कोई भी चीज़ सरकारी है तो पब्लिक के लिए, सरकारी मतलब सारी पब्लिक के लिए, जनता की चीज़ है, तो किसी भी सरकारी स्मारक को, बिल्डिंग को, किसी भी चीज़ को कोई क्षति पहुँचती है तो उन रैली करता प्रदर्शनकारी जो भी ये प्रदर्शनकारी हैं उनसे दुगना या उससे ज़्यादा हर्जाना वसूल किया जाएगा। ये कानून ला रही है मध्य प्रदेश राज्य सरकार। बहुत ही ध्यान से सुनना। क्वेश्चन ये है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रदर्शनकारियों के प्रदर्शनकारियों से हर्जाना वसूल करने के लिए लागू कानून लागू करने की घोषणा की है। दोबारा सुन लीजिए, हाल ही में अभी किस राज्य सरकार ने प्रदर्शनकारियों से हर्जाना वसूल करने के लिए एक कानून लागू करने की घोषणा की है? ये क्वेश्चन बनाया था मैंने, लेकिन सिंपली आपको बता दिया था, मगर पूरा डिटेल में बता रही हूँ। तो विरोध प्रदर्शनकारी हो, धरना प्रदर्शनकारी हो या कोई रैली कर रहे हैं, उनसे अगर कोई भी नुकसान होता है, थोड़ा सा भी कोई नुकसान होता है, किसी का भी हो और ख़ास तौर पे सरकारी हो, तो उसका वो दुगना या उससे ज़्यादा हर्जाना देंगे। जितना, जितनी क्षति पहुँची उतनी नहीं बल्कि दुगना। मान लीजिए अगर तो एक लाख रुपए की कोई चीज़ बिगड़ी है या पचास हज़ार की बिगड़ी है तो पचास का वो डेढ़ लाख ही देंगे, बल्कि सवा लाख देंगे, और एक हज़, एक लाख की बिगड़ी है तो ढाई लाख या सवा दो लाख या तीन लाख देंगे उसका। तो दुगना या उससे ज़्यादा हर्जाना देंगे वो विरोध प्रदर्शनकारी हैं या धरना प्रदर्शनकारी हैं या रैली, अगर उनसे कोई सरकारी नुकसान होता है या फिर कोई भी नुकसान होता है तो ठीक है, ये कानून सख्ती से लागू करने जा रही है। मतलब लागू सख्ती क्या, लागू हो गया मतलब सबको मानना ही है। तो ये मध्य प्रदेश राज्य सरकार। अब एमपी गवर्नमेंट का तो आप जानते हैं, कोई ना कोई नए इनिशिएटिव आते रहते हैं और हर सरकार के आते हैं। तो एमपी गवर्नमेंट ने अभी टेन टास्क फोर्स यानी दस लोगों का स्पेशल दस्ता गठित किया था महिलाओं लड़कियों की सुरक्षा के लिए।
एमपी मध्य प्रदेश का जो हबीबगंज है, उसमें पहला रेलवे वॉशिंग प्लांट कोच लगाया गया है। ये पहला washing railway railway coach washing plant है एमपी का। एमपी की बात करें, एक ज़िला एक शिल्प अभियान चल रहा है यहाँ पर मध्य प्रदेश में, एक ज़िला एक शिल्प अभियान। और एमपी की और बात करें तो यहाँ E F I R E F I R registration service चल रही है। ये आप रजिस्टर के ऑनलाइन रजिस्टर कर सकते हैं आपकी एफ आई आर, ठीक है। तो ई एफ आई आर पंजीकरण या रजिस्ट्रेशन सर्विस चल, उसका योजना शुरू हो गई है। कौन सी? ई एफ आई आर पंजीकरण का ये या रजिस्ट्रेशन सेवा या योजना, ठीक है। तो ये अच्छा, यहाँ पर बुजुर्गों की सहायता के लिए उमरिया योजना चल रही है और प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए जो आदिवासी महिलाएँ हैं झाबुआ डिस्ट्रिक्ट में, कौन सी एक, एक ये है, क्या है, दी, आ, दीदी दीदी वाहन सेवा, क्या है दीदी, हाँ दीदी वाहन सेवा ये चल रही है। और दीदी वाहन सेवा के अलावा यहाँ पर चल रही है जीवन शक्ति योजना, जीवन अमृत योजना, निष्ठा विद्युत मित्र योजना, ये सब चल रही हैं, ठीक है। टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए इंतज़ार आपका ये चल रही है और किल कोरोना अभियान भी चल रहा है और एक प्रवासी श्रमिकों के लिए प्रवासी श्रमिक आयोग यानी कमीशन का गठन भी एमपी में ही हुआ है, ठीक है। तो ये तमाम बातें आप बिल्कुल ध्यान से आप याद रखें। और जब भी यहाँ के चीफ मिनिस्टर का नाम आए शिवराजपुर, सॉरी शिवराज सिंह, तो शिवराजपुर को याद करना है। शिवराज सिंह का याद नाम याद, याद आएगा एमपी में या लिया जाएगा शिवराज सिंह का नाम, तो आप क्या याद करेंगे शिवराजपुर बीच। शिवराजपुर बीच गुजरात के द्वारका में है। और शिवराज सिंह कौन है? ये एमपी के चीफ मिनिस्टर हैं। तो दोनों से एक चीज़, एक नाम से दो चीज़ याद रहेंगी। और मंगू भाई पटेल, मंगू भाई श्री पटेल कौन है? गवर्नर है एमपी के। भोपाल कैपिटल है, भोजताल यहाँ का फेमस है। और एमपी के बारे में भी बताया था, एक नवंबर को राज्य गठन दिवस हुआ था, ठीक है। एमपी का बांधवगढ़, माधव, पेंच, पन्ना और सतपुड़ा, संजय, ये सब नेशनल पार्क हैं। यानी मैक्सिमम फॉरेस्ट एरिया अगर इंडिया के अंदर अगर कोई कवर करता है स्टेट, तो कौन करता है? मध्य प्रदेश। तो आपको ये बातें याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि हाल ही में अभी, हाल ही में अभी विदेशी मुद्रा के उपयोग पर किस देश ने पाबंदी लगा दी है? विदेशी मुद्रा के उपयोग पर किस देश ने पाबंदी लगा दी है? अफगानिस्तान ने। आपको पता है और बार बार बताया गया है कि तालिबान का वहाँ पे राज हो गया है। तालिबान मीन स्टूडेंट्स का राज हो गया है। अब कब्जे में मतलब है वो उनके, वो राज पूरा अफगानिस्तान का जो राजपाट जो था अभी वो जो पूरी हुकूमत थी वो किसके कब्जे में आ गई है? तालिबान के। तो तालिबान का वहाँ पे कब्ज़ा है। तो ये अफ़गानिस्तान के अंदर इन्होंने एक रूल लगा दिया है अपना कि क्या लगा दिया है कि विदेशी मुद्रा का उपयोग नहीं होगा। इसके तालिबान के हेड कौन है? हैबतुल्लाह अखुनज़दा। और इसका प्राइम प्राइम मिनिस्टर कौन है इस अफ़गानिस्तान के? तो ये हैं हसन अखुंद, ये इस तालिबान ने बनाया, ठीक है, ये सब। तो काबुल तो कैपिटल है और अफगान अफगानी करेंसी है, तो ये आप बिल्कुल याद रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी, हाल ही में अभी ऊर्जा क्या है, एक मिनट, एक ऊर्जा एक ग्रिड, ये कि अपने देश और किस देश ने मिलकर अभी लॉन्च किया है? तो एक ऊर्जा के लिए एक grid, one world one sun, क्या है, one world one sun and one grid, ये भी हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और यूके के चीफ मिनिस्टर, क्या नाम है उनका, यूके के चीफ मिनिस्टर बोरिस जॉनसन, इन दोनों ने मिलकर शुरू किया है एक ऊर्जा एक ग्रिड, यानी one world one sun and one grid, ठीक है, ये इसका टाइटल है, वन वन ये वन एनर्जी वन ग्रिड का, ठीक, तो ये आप याद रखेंगे। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी, हाल ही में अभी यूके की फाइजर वैक्सीन को पाँच से लेकर पाँच वर्ष से लेकर ग्यारह साल के ग्यारह वर्ष तक के बच्चों के लिए किस देश ने अनुमति दे दी है या मंजूरी दे दी है? क्या है क्वेश्चन? हाल ही में अभी पाँच वर्ष से लेकर ग्यारह वर्ष तक के बच्चों के लिए किस देश ने यूके की कोविड कोविड वैक्सीन फाइजर को मंजूरी दे दी है? तो अमेरिका ने। जी हाँ, अमेरिका में अब पाँच से ग्यारह साल तक के बच्चों को फाइजर वैक्सीन लगाई जा सकती है, ये ऐसी मंजूरी दी है यूएसए ने। कमला हैरिस वाइस प्रेसिडेंट है और अभी इनका ऊपर बताया था आपको एक फिनोमिनल विमेन किसने लिखा था, किसने एक बुक लिखी थी, आ, लिखी थी चिदानंद राज गट्टा ने, ठीक है। और कमला हैरिस ने खुद भी बुक्स लिखी हैं, तीन बुक्स हैं इनकी, super heroes are everywhere, smart on crime और the truth we hold, ये तीन बुक्स इनकी हैं और दो लिखी हैं इन्होंने जो यूएसए के प्रेसिडेंट हैं जो बाइडन, कौन सी कौन सी promise me dad promise to keep. और यूएसए ने ओपन स्काई ट्रीटी को छोड़ा था, उसके बाद फिर रशिया ने छोड़ा था। और यूएसए और इंडिया के बीच कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? तो होती है, एक तो होती है आ, एक होती है कोप इंडिया, टाइगर ट्रंप, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास, ये सब आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेस आयरिश या फेस स्कैन फैसिलिटी को अभी किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने बंद कर दिया है या बैन कर दिया है? तो जी हाँ, फेसबुक ने जो फेस स्कैन फैसिलिटी या फेस आयरिश स्कैन, ठीक है, फेस आई स्कैन या फेस स्कैन फैसिलिटी, मतलब आँखों की तो पुतलियों का जो आज भी लिए जाते हैं फ़ोटो, वो तो उनकी वो तो आज भी लिया जा सकता है, लेकिन फेस स्कैनिंग फैसिलिटी जो थी, पूरा का पूरा चेहरा स्कैन करते थे, इसको भी बैन कर दिया है फेसबुक ने। और फेसबुक ने जितने लोगों का आज तक फेस स्कैन किया है, जो एक रूल लगाया था, अभी वो डेटा भी फेसबुक डिलीट कर देगा और अब किसी का फेस स्कैन नहीं करेगा फेसबुक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। ये ऐसा फेसबुक ने अपना लॉ बनाया है, ठीक है। मतलब अब कोई फेस स्कैन नहीं करेंगे किसी का भी। तो फेस है ना, आपने सुना होगा बहुत जगह फेस, इसमें मैंने बताया है कि फेस स्कैन से सिम भी मिलते हैं, बहुत देशों में ऐसा था। अभी फेसबुक ने भी कर दिया था, अब इसको बैन किया है। फेसबुक के दो सीईओ हैं, कौन है? मार्क जकरबर्ग। 2004 में इसकी स्थापना हुई थी और कैलिफोर्निया में हेड क्वार्टर है। अच्छा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी राष्ट्रीय स्वच्छ Ganga mission, national national clean Ganga mission को अभी किसमें वर्ल्ड रिकॉर्ड का दर्जा मिला है? तो world record of world record of Guinness book का, मतलब world world record of Guinness book में दर्ज हो गया है राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन, याद रखना। किसमें? World record of Guinness book में दर्ज हो गया है राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन। और ये प्रवीण ने बहुत अच्छा जवाब दिया था, बिल्कुल सही बात है। इंजीनियरिंग वर्क्स पोर्टल ये शुरू हुई है हरियाणा में, मैंने बताया था, जो ठेकेदार काम करने में इंटरेस्टेड है उनके लिए ये हरियाणा के चीफ मिनिस्टर ने शुरू की है, ठीक है। तो ये भी आप याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी हम्म हाल ही में अभी किसने जनजातियों के लिए उनतीस संग्रहालयों की स्थापना की घोषणा की है? तो मणिपुर के chief minister N Biren Singh ने। जी हाँ, उनतीस संग्रहालय, जनजाति संग्रहालय खोले जा रहे हैं, स्थापित किए जा रहे हैं। कौन कर रहा है? एन वीरेंद्र सिंह, ये मणिपुर के चीफ मिनिस्टर हैं। मणिपुर में लाई हरोवा त्योहार मनाया जाता है, एक शंघाई महोत्सव भी मनाया जाता है, ठीक है, ये भी याद रखना। शंघाई महोत्सव से मुझे याद आया, शंघाई में किस बैंक का हेडक्वार्टर है? तो NDB, new development bank, ये ब्रिक्स का है। और जो चीन की कैपिटल है बीजिंग, बीजिंग में किस बैंक का है? तो ए आई आई बी, और ए क्या है? ए आई आई बी। तो ये दो बैंक आप याद रखिए। इसी तरह जैसे मैं बताती हूँ, अगर आपने इसी तरह लिंक करना शुरू कर दिया तो आपकी लाइफ बन जाएगी, ठीक है। तो खैर, लाई हरोवा फेस्टिवल, शंघाई महोत्सव, ये सब मणिपुर में। और जो है मणिपुर में एक और मनाया जाता है, ये क्या नाम है इसका? एक है पक्के पागा हॉर्नवेल फेस्टिवल, पक्के पागा हॉर्नवेल फेस्टिवल। नहीं नहीं नहीं, वो अरुणाचल प्रदेश में, सॉरी, पक्के पागा हॉर्नवेल तो अरुणाचल में मनाया जाता है, सॉरी, तो अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है पक्के पागा हॉर्नवेल। और हॉर्नवेल फेस्टिवल मनाया जाता है नागालैंड में, मणिपुर में दो ही मनाया जाता है, लाई हरोवा और मतलब फेमस वाले लाई हरोवा और शेंगाई महोत्सव। अच्छा, सिरोही नेशनल पार्क यही है, लोकटक लेक बहुत फेमस है, यही है। लोकटक लेक पे कौन सा नेशनल पार्क है जो पूरे वर्ल्ड का फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, कौन सा? तो ये है ये केबुल लामजाओ, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। और एक और है यहाँ पर सिरोही हो गया, केबुल लामजाओ हो गया, लोकटक हो गया ये झील, और एक और क्या था, हाँ एक ये इंडियाज़ बेस्ट पुलिस स्टेशन, ये कहाँ है? ये भी है मणिपुर में, इसका नाम है नोक नोंगपोकशिकमई, नोकपोकशिकमई, क्या है? नोकपोकशिकमई। तो नोकपोकशिकमई पुलिस स्टेशन मणिपुर में है, ये भारत का सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन का दर्जा मिला इसको, ठीक है। और मीराबाई चानू की, मीराबाई चानू भी यही है और मणिपुर की एएसपी बन गई हैं, ठीक है। सबसे पहले सिल्वर मेडल यही लाई थी। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर तो मैंने बताया एन वीरेंद्र सिंह है। गवर्नर कौन है? ला गणेशन। और कैपिटल क्या है यहाँ की? इम्फाल। क्या है? इम्फाल। तो आप इस बात को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी, हाल ही में अभी सी, एक मिनट, क्या नाम है इसका, हाँ, Ayushman C A F, C A F A, C A F A health card launch करने की घोषणा अभी किसने की है? तो हमारे केंद्रीय मंत्री हैं। कौन है केंद्रीय मंत्री? ये हैं अमित शाह। और अभी कोऑपरेट यानी कोऑपरेशन मिनिस्टर भी हैं अमित शाह। अमित शाह साहब ने central arm C A P F, कौन से? C A P F health card, Ayushman C A P F health card, sorry मैंने सी ए एफ ए कह दिया था, C A P F health card है, आयुष्मान सी ए पी एफ। सही वक्त पे याद आ गया, ये अच्छी बात है, थोड़ा अच्छा हुआ। तो Ayushman central arm police forces, क्या है? Ayushman central arm police forces, ये हेल्थ कार्ड लॉन्च किए जाएँगे। इसमें सभी आएँगे, जैसे कि असम राइफल्स हैं, और इसके अलावा जो है बी, ये बॉर्डर सिक्योरिटी गार्ड है, बी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, एनएसजी है, जितने भी तरह की आर्म फोर्सेस होती हैं पुलिस की, जितने भी पुलिस फोर्सेस होते हैं सभी आएँगे, जिनको C A P F health card दिए जाएँगे, जिसमें भारी अमाउंट मिलेगा और पूरा उन्हें कवर मिलेगा, ठीक है, हेल्थ कवर। तो ये Ayushman C A P F health card launch किए हैं केंद्रीय केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और कॉरपोरेट मंत्री अमित शाह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भी ICC international cricket council, international cricket council की टेस्ट रैंकिंग जारी हुई है, इसमें नंबर वन पर कौन है? तो है बाबर आजम। जी हाँ, नंबर वन पर बाबर आजम है, ये पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं, ठीक, तो याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है इसके बाद क्या नाम है उनका, कुछ डेविड करके है, डेविडसन करके, मैं थोड़ा सा डेविड मुझे याद रह गया, बाकी मैं भूल गई। बाबर आजम नंबर वन पर है आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में। 1909 में स्थापना हुई थी इसकी, यानी इस्टेब्लिशमेंट ईयर है, और हेडक्वार्टर कहाँ है? दुबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में BCCI board of control for cricket in India के नए नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो राहुल द्रविड़। कौन बनाए गए हैं? राहुल द्रविड़। तो राहुल द्रविड़ बने हैं नए नए अध्यक्ष बीसीसीआई के। और इसके सेक्रेटरी जनरल कौन है? तो अमित शाह के बेटे जय शाह। और इसके प्रेसिडेंट कौन है बीसीसीआई के? तो सौरभ गांगुली। हेडक्वार्टर कहाँ है? तो मुंबई में। और 1928 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है, ये आप याद रखोगे। अच्छा, अब एक क्वेश्चन और आपका इम्पोर्टेंट बचा है, मैं उसे भी बताना सोच रही हूँ। अच्छा जी, एक और क्वेश्चन है, just second, most important question है ये, बहुत इंपॉर्टेंट। हाँ, ये है किस देश के डेमन किस देश के लेखक डेमन गलगुट ने बुकर पुरस्कार 2021 जीत लिया है? हाल ही में अभी किस देश के लेखक डेमन गलगुट को, डेमन गलगुट, डेमन गलगुट, ये किस देश के राइटर डेमन गलगुट को अभी बुकर अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है? तो डेमन गलगुट ये किस देश के राइटर हैं या ऑथर हैं? तो ये हैं साउथ अफ्रीका, यानी साउथ अफ्रीका के, दक्षिण अफ्रीका के ये लेखक हैं डेमन गलगुट, और अभी इनको बुकर अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। इनको इनके एक बहुत फेमस नॉवेल, कौन सा नॉवेल है, एक इनका नॉवेल है, क्या नाम है, बड़ा सिंपल सा नॉवेल है, कोई ज़्यादा बड़ा नाम भी नहीं है, बस मेरे दिमाग से ही जो है उतर गया है। बहरहाल इनको एक नॉवेल के लिए, इनके एक नॉवेल के लिए बता दूँगी मैं आपको, ठीक है? इनकी एक नॉवेल के लिए ये बुकर अवार्ड दिया गया है, वो बता दूँगी, इंपॉर्टेंट है क्योंकि पूछा जा सकता है किस नॉवेल के लिए दिया गया है। तो साउथ अफ्रीका के हैं डेमन गर्लगुड, ठीक? तो ये आप याद रखना। साउथ अफ्रीका की कैपिटल क्या है? तीन कैपिटल है। केप टाउन लेजिस्लेटिव कैपिटल यानी संसद है यहाँ साउथ अफ्रीका की। प्रिटोरिया एग्जीक्यूटिव एग्जीक्यूटिव कैपिटल है यानी यहाँ पर ये मंत्री परिषद या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर या फिर एग्जीक्यूटिव है, यहाँ कार्यपालिका है, तो ये कार्यकारी राजधानी है प्रिटोरिया साउथ अफ्रीका की। और ब्लोएन फॉन्टेन, तो ब्लोएन फॉन्टेन जो है, ब्लोएन फॉन्टेन जो है ये लेजिस वो जुडिशियल कैपिटल है साउथ अफ्रीका की। क्या है? जुडिशियल कैपिटल। तो Bloemfontein judicial capital South Africa की, एग्जीक्यूटिव कैपिटल प्रिटोरिया है और लेजिस्लेटिव है केप टाउन। और सिरिल रमाफोसा ये प्रेसिडेंट हैं किसके? साउथ अफ्रीका के। और साउथ अफ्रीका की करेंसी है साउथ अफ्रीकन रैंड। क्या है? South African rand. और ये जो मैंने आपको क्वेश्चन बताया था एक ऊर्जा एक ग्रिड वाला, इसको दोबारा से सुन लीजिए ज़रा सा कि किस अपने देश भारत और किस देश ने मिलकर सौ एक क्या है, एक बार दोबारा से ध्यान, बहुत ध्यान से सुनिए। अपने देश भारत और किस देश ने मिलकर एक ऊर्जा था ना ये, तो ये क्या करेंगे, किस देश किस देश ने और अपने देश भारत दोनों ने मिलकर सौर ऊर्जा, सौर ऊर्जा ग्रिड, क्या बोलेंगे, सौर ऊर्जा ग्रिड का अंतरराष्ट्रीय, ये है सौर ऊर्जा ग्रिड का अंतरराष्ट्रीय नेटवर्क। हाँ बिल्कुल सही, ऐसे याद रखेंगे। हाल ही में अपने देश भारत और किस देश ने मिलकर सौर ऊर्जा ग्रिड का अंतरराष्ट्रीय नेटवर्क लॉन्च किया है? अब ध्यान से सुनिए, हाल ही में अपने देश भारत और किस देश ने मिलकर सौर ऊर्जा यानी solar energy, solar energy grid का इंटरनेशनल नेटवर्क यानी अंतरराष्ट्रीय नेटवर्क लॉन्च किया है। तो सौर ऊर्जा ग्रिड का अंतरराष्ट्रीय नेटवर्क लॉन्च किया है, शुरू किया है अपने देश भारत यूके ने। क्या है? One world one solar one grid, नहीं सॉरी सोलर नहीं sun, one world one sun one grid. क्या है? One world one sun one grid, one world one sun one grid. ये सौर ऊर्जा का अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क लॉन्च किया है अपने इंडिया और यूके। प्रधानमंत्री अपने हैं श्री मोदी जी और वहाँ के हैं बोरिस जॉनसन, दोनों ने मिलकर, ठीक है। और ये जो ये जो अभी राइटर की जो मैंने बात की है, ठीक है, इनका एक जो वो नॉवेल बोला है मैंने, कौन सा है, डायमंड गलगुट का ये है the promise. कौन है? डायमंड गलगुट का the promise novel है, जिनके लिए इनको बुकर अवार्ड 2021 मिला है। कौन सा है? The promise novel है, जिसके लिए इनको बुकर अवार्ड 2021 दिया गया है। तो ये था जी जो बचे हुए क्वेश्चन थे फोर्थ फिफ्थ नवंबर के special part two. Like comment जरूर करें, अपना ख्याल रखें, खुश रहें। Thank you so much.